सबसे अच्छा बात यह है कि आप तुरंत कस्टमर के हिसाब का लेन देन एंट्री कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात, कस्टमर को इस बात का वो नोटिफिकेशन भी मिल जाता है। और तो और पेमेंट के दिन पेमेंट के लिए आप कस्टमर को रिमाइंडर भी भेज सकते हैं।
डिजिटल इंडिया का डिजिटल खाता।
दिल्ली के चुनावी रण में अमूमन वो सभी पार्टियां किस्मत आजमा रही हैं जो बिहार में एक बड़ा वोट बैंक रखती हैं। यानी बिहार के सियासतदानों की नजर अब दिल्ली पर है और सब लगे हैं दिल्ली के पैंतीस फीसदी से ज्यादा पूर्वांचली वोटर्स को अपनी तरफ खींचने में। इसके लिए खास तौर पर बिहार का कैडर दिल्ली में चुनाव प्रचार कर रहा है, चाहे फिर वो आर जे डी के नेता हो, कांग्रेस के, बी जे पी के या फिर एल जे पी और जे डी यू के। दिल्ली का दंगल इस लिहाज से भी खास है क्योंकि इसी साल बिहार में दो सौ तैंतालीस सीटों पर विधानसभा चुनाव होंगे। तो असली लड़ाई से पहले दिल्ली चुनाव की लड़ाई एक रिहर्सल की तरह है जो लगभग ये तय करेगी कि बिहार में गेंद किसके पाले में जा रही है और जनता का मूड क्या है। एन डी ए के तीनों घटक दल दिल्ली में एकजुटता दिखा रहे हैं, जबकि महागठबंधन के दलों में से एक हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा राज्य में हुए उपचुनाव की तरह दिल्ली में भी अपनी डफली अलग बजा रही है। हम के दो उम्मीदवार मैदान में हैं। पटपड़गंज और नई दिल्ली क्षेत्र में हमने उम्मीदवार उतारा है, जबकि इन सीटों पर कांग्रेस के भी उम्मीदवार हैं। एन डी ए से लेकर महागठबंधन तक दिल्ली में ताकत दिखा रही है ताकि इसका प्रभाव बिहार विधानसभा चुनाव में भी पड़े। वहीं एन डी ए ने अपने दो घटक दलों को मौका भी दिया है और उनके लिए जोरों शोरों से चुनाव प्रचार भी कर रही है। जे डी यू दिल्ली में दो सीटों पर लड़ रही है, जबकि एल जे पी एक सीट पर। गृह मंत्री अमित शाह, नीतीश कुमार और चिराग पासवान एक साथ मंच पर एकजुटता दिखा रहे हैं और पूर्वांचल के लोगों को सरकार के किए गए कामों को बताकर वोट मांग रहे हैं। हालांकि उद्देश्य दिल्ली तक सीमित नहीं, दिल्ली के बहाने बिहार के वोटर्स पर सीधा निशाना है।
बिहार में पुराना संबंध है और बिहार के लोगों ने एन डी ए को काम करने का मौका दिया दो हज़ार पाँच से, और जो कुछ भी हम लोगों ने सेवा किया है ये सबको मालूम है। हम प्रचार वगैरह नहीं करते।
वैसे तो दिल्ली की हर एक विधानसभा क्षेत्र में बिहार के वोटर हैं, लेकिन सीमापुरी, संगम बिहार, मंडावली, बदरपुर, पालम, द्वारका, किरारी, बुराड़ी, उत्तम नगर और विकासपुरी ऐसे विधानसभा क्षेत्र हैं जहां बिहार के वोटर निर्णायक माने जाते हैं। बिहार के दलों के कुल नौ उम्मीदवार दिल्ली विधानसभा का चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन उनका दिल्ली चुनाव में प्रदर्शन सीधे सीधे बिहार की सियासत का समीकरण बदलने वाला है। शायद इसीलिए ही दिल्ली के चुनाव में बिहार का पक्ष हो या विपक्ष, दोनों काम बिहार का गिना रहे हैं और निशाना दिल्ली के बहाने बिहार पर साध रहे हैं।
पिछले बार भी लड़े थे जमानत जब झारखंड में भी तो लड़े थे, क्या स्थिति हुई? जमानत जब तक लड़े ना, हर एक का पार्टी है, लोकतांत्रिक उनका अधिकार है कि वो चुनाव लड़े, लेकिन कोई दाल पिघलने वाला नहीं है। आप एक बात समझिए, ये बड़े लोग हैं कद्दावर, डबल इंजन की सरकार है, क्योंकि क्या किया इन्होंने बिहार के लिए? बजट में कुछ भी पूर्वांचलियों के लिए था, बिहार के लिए था, ना स्पेशल राज्य का दर्जा, ना स्पेशल पैकेज। और बिहार के मुख्यमंत्री किस मुंह से यहाँ वोट मांगने आ रहे हैं? रामविलास पासवान जी पंद्रह साल राज कर रहे हैं, बिहार के लोग पलायन कर रहे हैं, दूसरे राज्य जा रहे हैं, ये तो किस मुंह से वोट मांगने आए हैं?
पूर्वांचल और बिहार के वोटर्स दिल्ली की सत्तर में से सत्ताईस सीटों पर सीधे असर डालते हैं। पूर्वांचल और बिहार के वोटर्स जिस दल को वोट करेंगे वो न केवल जीतता है बल्कि सरकार भी उसकी ही बनती है। ग्यारह फरवरी को जब परिणाम आएगा तो ताजपोशी जरूर दिल्ली में होगी, लेकिन इसका असर सीधा बिहार की राजनीति को प्रभावित करेगी। ब्यूरो रिपोर्ट, bihar tak.